तो जय श्री कृष्णा। और देखिए रात को नौ दस बजे है और हमें लग रही है भूख। तो अब मैं बनाऊंगी ये lahsun ke patte हैं उसके chele. तो उसके लिए मैंने ले लिए हैं lahsun ke patte, आलू, हरी मिर्च। तो सबसे पहले हरी मिर्च को हम रफली काट लेंगे क्योंकि हमें सब पेस्ट बनाना है। और उसके बाद ये lahsun ke patte हैं और इनको भी हम रफली काट लेंगे। और इसी में हम आलू भी काट लेंगे। और ये जो नीचे का भाग है लहसुन का उसके हम अलग रख देंगे। और देखिए ये आलू भी मैंने कच्चा आलू है, इसको छील के और फिर अच्छे से रफली काट लिया है। और हरा धनिया आप चाहे तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, उसको भी रफली काट लिया। और बस इसको हम अब पीस लेंगे। तो अभी मैंने क्या पानी नहीं डाला है, तो देखिए ज़्यादा अच्छे से नहीं पिसाया, ये इस तरह से दिख रहा है। अब इसमें मैं थोड़ा पानी डाल दूँगी, ज़्यादा पानी भी नहीं डालना, बस थोड़ा ही पानी डाला है मैंने अभी। और इसको फिर से हम अच्छा पेस्ट बनाना, हमें एकदम बारीक पीसना है, ऐसा दरदरा नहीं रखना है। तो देखिए इतना बढ़िया पेस्ट बन गया, इस तरह से हमें पेस्ट चाहिए था। और बस इसी में हम डाल देंगे एक कटोरी गेहूं का आटा। एक कटोरी गेहूं का आटा डाल दिया और ये एक चम्मच चावल का आटा और थोड़ा सा और चावल का आटा डाल दिया है। उसके बाद हम डालेंगे जीरा और जीरा डालने के बाद नमक, नमक स्वाद के अनुसार डाल लें आप। और थोड़ा सा फिर पानी डाल दिया। पानी डाल के हम थोड़ा सा अजवा, अभी मैंने पीस लिया है इसको फिर से। और देखिए बस एक दो बार ही घुमाना है, ज़्यादा नहीं घुमाना। तो ये अभी बहुत गाढ़ा पेस्ट है, अभी इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे क्योंकि हमें chele बनाना है तो थोड़ा हमें पतला घोल चाहिए। बस इतना पानी पर्याप्त है, इसी तरह का घोल चाहिए। और ये थोड़ा सा अजवाइन डाल दिया है मैंने, थोड़ा उसको क्रश कर लिया था, हथेली पे ही मस लिया था। और उसके बाद बस हम cheela बनाएंगे। तो मैंने ये मिक्सी के पॉट में ही रख रखा, ज़्यादा बर्तन करने का मन नहीं कर रहा था, उसी से इसमें ज़्यादा बर्तन की भी, अ, फैलाना नहीं होता है, बहुत आसानी से बन जाता है सारी चीज़ें। और बस cheela बन गया देखिए। और थोड़ा सा आजू बाजू हम तेल डाल देंगे। और बस थोड़ा सा ये सिका है दूसरी तरफ से, और फिर हमने पलट दिया इसको। और इधर भी थोड़ा तेल लगा दिया।
और बस ये हमारा cheela बनके तैयार है और बहुत ही टेस्टी cheela बना था ये। ये इसी तरह से मैं सारे chele बना लूँगी। देखिए कितनी बढ़िया जाली पड़ रही है। तो आप लोग ठंड के दिन में ज़रूर बनाइए। और ये देखिए कितना बढ़िया cheela दिख रहा है। चाहे तो आप इसमें अदरक के पत्ते भी पीस सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं थे तो मैंने नहीं डाले। और ये नींबू की चटनी है, चाहे तो आप टमाटर सॉस या हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये तो ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं, सारा मसाला मिला हुआ है। तो आज का वीडियो कैसा लगा?